हेलो व्रिवान दीशी प्रभासिंग आज हम इसमें अन्वेस पेपर 2019 का डिस्कस करेंगे हलांकि इसमें साथा कोश्चन ही करवाए मैंने लेकिन इसमें क्या है कि हम फैक्ट भी पढ़ेंगे कि एक ही कोश्चन से और कौन सा कोश्चन बन सकते है राग बन सकते है वो भी डिस सारंग, देशकार, कामोद या चायनट अगर थार्ट को ट्रिक से पढ़ना है कि कौन सा थार्ट का है तो इसमें मैंने काफी सारे वीडियो डाली हुई आप देख सकते हो तो इसमें सही अंसर जो आएगा इसका उप्शन भी आएगा क्योंकि देशकार जो है वो बिलावल रखती है पहला वह होती है मुर्की होती है गमक होती है टप्पा होती है हम सभी जानते है कि महाँ पर गमक का तो इतना यूज नहीं होता हलांकि मुर्की का यूज कर लेते है टप्पा तो हमें पता है कि हमारे भारत की ही है टप्पा जो हम होली के लिए जो बहुत जादा परसीद है, sorry, टपा जो है, क्रिशन वगारा को डेडिकेट करते हैं, तो मुर्की आएगा इसका सही अंसार, नेक्स्ट कोश्टन आता है कि अस्टांग गाई की जो है, वो इन में से किस से रिलेट करती है, कि अगर आपको NVS के वैसे अभी एक्जाम आने वाला है, तो इसको कोट स्टार्ट करने से कोई फायदा भी नहीं है, लेकिन फिर भी बीच में हम कोश्टन की सीरिस शुरू करेंगे, तो अब इसलिए आल डिस्कस टू यू, इन में से किस से संबंदीत है, कटपा से, ठुमरी से, खयाल से, धुरूपद से, वी नो वैरिवर की धुरूपद में ऐसा कुछ नहीं है, तो इसका अंसर खयाल आएगा, ठुमरी जो है, ठुमरी का कोश्टन ये बनता है, कि चंचल पर करती की गायक शैली क्या है, तो ठुमरी आता है, नेक्स्ट कोश्टन होता है, कि कोश्ट छोटा खयाल जो है, वो किस से विक्सित हो है, बड़े खयाल से, कवाली से, धुरूपद से, ठुमरी से, कई बर ऐसा होता है, कि एक्जाम में आपसे, सिक्वेंस पूछ जाता है, कि कौन सी चीज पहले आई है, आपसे ऐसी चीज़े पूरी जा सकती है, कि वैसे मोशली क्या होता है, प्रभंध दिया होता है, उसके बाद धृपद दिया होता है, और खयाल जो है, उसको हम थर्ड नंबर पर रखते है, ठुमरी जो है, वो सबसे लाष्ट में रखी जाती है, तो वो काफी सारे आर्टिस्टा जिसका अलग रग देखने को मिलते हैं इसके बारे में आपको बताएंगे नेक्स्ट कोशन आ रहे है कि राग शब्द सबसे पहले किस ने प्रसूत किया था अहोबल ने श्री निवास ने भरत ने या मतंग ने देखो इस गरंथ में सबके अपनी ने quality है अगर आप से बَّता, कि राग तो हमें पता ये किस ने बताया है मतंग जी ने बताया है लेकिन कई बार हमसे ये बुच राता है लेगि किस गरंथ में बताया गया है तो हमें सबको बता कि मतंग का सिर्फ एक गरंथा था और कई बर आपसे question ने पूच रहता है कि मतंग ने किसका अनुसरान किया है तो हम भरत लिखेंगे यहाँ पे कभी question ऐसा पूच रहता है कि श्री निवास ने किसको फॉलो किया है तो हम आहोबर लिखेंगे तो राक शब्द के अगर हम बात करते हैं तो इसका सही answer क्या आएगा, मतंग आएगा अगर पूछ रहाता है, किसको follow करते हैं तो भरत को करते है Next question is here, Nandiyati क्या है देखो, मैं सही answer बताने में ज़्यादा टाइम नहीं लोंगी, क्यों क्योंकि मैं चाहरी हैं कि मैं पसे फैक्ट भी डिसकस करो देखो हमें पता है कि जो जातियों के बारे बता है वो भरत ने बता है और कई बर कॉशन पूच रहता है कि जातियों होती कोई सी है कितनी होती है तो 18 होती है और हमसे पूछ रहते हैं कि शुद्य जाते हैं कितनी और विक्रत कितनी है अगर हम बात करें मध्यम गराम के विक्रत जाते हैं वो 11 होती है सुरी टोटल अगर हम विक्रत जाते हैं कि बात करें तो 11 होती है अगर हम शुद्य जाते हैं कि बात करते हैं तो 7 होती है जबकि मध्यम ग्राम में विक्रत जो होती है वो तीन होती है छड़त ग्राम में जो विक्रत होती है वो तीन होती है ठीके बाकी चार्ज होती है वो शुद जाती होती है तो इसका सही अंसर क्या है गा जाती से जाती से related है क्योंकि ये मुननदयती जो है वो विक्रत जाती है नेक्स्ट कॉर्शन आता है कि राग प्रभाकली जो है वो किसके द्वार रचीत है देखो अगर आप रवी शंकर की देखो मैं एक चीज इसमें आपको बताना चाहती हूँ कि जो रवी शंकर की रागे है अगर आप उनको देखोगे उनका श्वरी श्वरी पीछे नहीं से साउंड लगता है विश्वेश्वरी हाना इस तरीके से साउंड आपको दिखाई देगा रवी शंकर की जो रागे है क्योंकि यहां पर रविशंकर की जीवनी बनी हुए कि अगर आपको देखना है तो कर सकते हो अगर हम बात करें फेयाज खां की तो फेयाज खां का जो है इतना रागों में नाम नहीं आता है उनका इतना ज़्यादा नाम नहीं आता है कि हमें पता एक ख्यालगाय की स्रेलेट करते है और ये आगरा घराने से बिलवग करते है और आजक है नोम तॉम कैं अलाप की जो खोज की थी वो औनों ने की थी ओमकार ना ठाकुर की बात करते हैं तो ओमकार ना ठाकु का सम्टाइम हमसे पुछ राता है कि घराना कुन सा आता है तो गवालियर घराने से भी लोग करते हैं और हमें पता है इन्हों ने शुरूतियों को सिर्फ तीन ही नाम दिये थे लगू, लीमा, कॉमा ठीक है लेकिन जो अलावदिन खा है ये अलावदिन खा के द्वारा लिखी गए अगर आप विश्म को निकालना है तो विश्म को निकालने के लिए आपको इसको टू से डिवाइड करोगे ना तो आपको पता चलेगा जो जो टू से डिवाइड हो रही है इसमीन वो विश्म ताल है वैसे आधी ताल है जो वो एट मात्रा की मानी जाती है क्योंकि वो टू स से डिवायंड हो Cambridge 17астьat यह भी दो सी डिवाय यह पूछ्जिय है लेकिन अगर हम भात करें ग्रहंत निए 18 की की काल नियुकित वह भी दो से डिवाय ही हो जाती हैं अगर हम करें बत कहते हैं तो को आ बात करते हैं और श 창 से 18 lesu लिवायड उसको विश्यम बोला जाता है हमने बच्छपन बहुत पढ़ा है सम विश्यम विश्यम उसको बोलते हैं जो भी डिवाइड नहीं होता सम उसको बोलते हैं जो दो से डिवाइड हो जाता है तो लक्षमी ताल आप देख सकते हो ठारा की है और इसमें क्या question बन सकता है कि इन में से कौन सी ताल है जिसके सारे विवाग एक एक मातरा की होते हैं है ना तो लक्षमी को हम मान सकते हैं एक अदर्शी ताल भी ऐसी है यह देखो शीखर ताल देख सकते हो 17 मातरा की है इसमें देखो कितने आपको देख सकते हो 17 मातरा को अगर हम 2 से डिवाइड करेंगे तो वो भी इसलिए हमारा दसर गलती होगा क्योंकि 17 कभी भी 2 से डिवाइड नहीं होता तो इसका सही आंसर हम क्या लेंगे शीखर विष्यम का अगर विभाग लिग दिया मैंने सौरी विष्यम आए गए हैं ठीक है नेक्स्ट कोशन इसलिए है इनमें से कौन से राग का कोमल रिशब नहीं होता यानि कि इनमें से किस राग में कोमल रिशब यूज नहीं होता पहली है देसी, तोड़ी, विभास, मुलतानी तोड़ी तो देखो बहुत famous लाग हमें सबको पता है तोड़ी में तो लगता ही है चूए तोड़ी में रेगा, धानी सब कोमल लगते हैं मातिवर भी लगता है पाँच के पाँच तिब्र सवर लगते हैं, कॉमल सवर लगते हैं इसमें अगर हम बात करते हैं विभास की, ठीक है? तो विभास में भी रे कॉमल लगता है, क्योंकि अगर हम इसमें रेशुद करते हैं तो देशकार बन जाता है, हाना, ऐसा सुनने में आता है कई बरस हम से पूछ रहाता है कि रे शुद करने पर हम किस राग किछाया लेंगे तो देशकार अगर हम मुल्तानी की बात करें तो मुल्तानी में रे धा में इपोर्टनेट है ठीक है मुल्तानी का question ये बनता है especially कि रेधा गर हम शूद्ध कर दे तो कौँ सा राग बनता है तो मदवनती बनता है तो सही अंसर इसमें क्या हुआ देख सकते हो अगर आपको इसमें यह तेखो थार्ट भी हमसे याद करने को बोलेगा कि देशी जो राग है तो देशी आप काफी से याद रख लो कि आज के ट आदिसवर की तो पंचम और रिशब आता है, परे, ठीक है, ये परे, रेपा, रेधा, धारे, ये सारा मैंने ट्रिक्स से बनाये हुआ है, आप इसको भी देख सकते हो, इस राग में क्या होता है, कोमल गंधार और कोमल निशाद का प्रियोग किया जाता है, लेकिन अगर इसक शुद कर देंगे, सारे गापा धासा, ठीक है, सारे गापा धासा, ओके, तो भुपाली की भी आती है, देशकार की भी आती है, लेकिन भुपाली में ऐसा होता है, कि हमें रे को ले नहीं होता है, लेकिन देशकार में आसा होता है, कि रे को आपको आरो में तो स्किप करना पड़ेगा अधर्वाइस भुपाली लगेगा लेकिन देशकार और उसमें भुपाली में स्वर्थ सेमी होते हैं शुदी लगते हैं लेकिन जो विभास रागे है इसमें रिशब और धैवत कोमर लगते हैं ठीक है तंकी